नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel education experience expo में। मैं हूं नीरज कुमार कैथल। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे depression टॉपिक की। इस वीडियो में हम आपको depression में पाए जाने वाले इंपॉर्टेंट symptoms के बारे में बताएंगे। Let's begin our today's video. सबसे पहले सबसे important symptom triad symptom of depression. Depression के ट्रायड सिम्टम के अंदर हम decrease motor activity, decrease mood और डिक्रीज स्पीच तीन को इंक्लूड करते हैं। ये ही तीन सबसे important symptoms हैं। जो भी व्यक्ति depression से ग्रसित होता है उसकी मोटार एक्टिविटी यानी फिजिकल एक्टिविटी बहुत कम हो जाती है, उसका मूड भी अपसेट रहता है और ज़्यादा किसी से बात नहीं करता। इन तीन symptoms को हम depression के ट्रायड symptoms के नाम से जानते हैं। अब बात करते हैं depression से जुड़े कुछ अदर important फीचर्स की। Feeling of hopelessness and worthlessness. व्यक्ति को लगता है कि वह किसी के लिए भी उपयोगी नहीं है, उसके जीवन का कोई महत्व नहीं है, वो निराशा की तरफ बढ़ता जाता है। Decrease activity of daily living, व्यक्ति की डेली लिविंग के लिए जो एक्टिविटीज़ आवश्यक हैं उसमें भी कमी देखी जाती है, वो पर्सनल हाइजीन तक मेंटेन नहीं कर पाता। Decrease emotional and physical activity, व्यक्ति की इमोशनल और फिजिकल एक्टिविटी भी डिक्रीज हो जाती है। इंट्रोवर्ट पर्सनैलिटी, व्यक्ति अकेला रहना रहने लगता है, किसी का साथ भी उसे अच्छा नहीं लगता। नेक्स्ट पॉइंट है lack of energy, persistent fatigue. व्यक्ति को हर समय थकान महसूस होती है। परसिस्टेंट सैडनेस, व्यक्ति लंबे समय से लंबे समय तक उदास रहता है। Inability to take decisions, depression से ग्रसित व्यक्ति छोटे डिसीजन भी नहीं ले पाता। डिक्रीज सेल्फ कॉन्फिडेंस, व्यक्ति का आत्मविश्वास बहुत कम हो जाता है। विड्रॉल फ्रॉम पीयर ग्रुप, वो अपने साथियों से दूर होने लगता है, सोशली इनएक्टिव हो जाता है और अकेले रहना पसंद करता है। सो एवरीवन, ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने depression के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स, symptoms को इंक्लूड किया है। आप चाहें तो इस स्क्रीन का स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Thank you so much friends for watching this complete video. All the best.